नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नया फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं रिलायंस जियो कंपनी के बारे में बताऊंगा, क्योंकि फाइनली रिलायंस जियो कंपनी की तरफ से अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च कर दिया गया है उड़ीसा के अंदर। ओडिशा एक बहुत ही बड़ा साल के लिए रिलायंस जियो कंपनी के लिए, और रिलायंस जियो कंपनी की तरफ से फाइनली अपने Welcome Offer के साथ रिलायंस जियो की तरफ से 5G सर्विसेज को लॉन्च कर दिया गया। तो उड़ीसा के कौन-कौन से जगह के अंदर आप jio 5G को यूज़ कर सकते हैं, किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं और किस तरीके से Welcome Offer को आप अवेल कर सकते हैं, पूरा डिटेल्स बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आशा करते हैं वीडियो जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। दोस्तों, फिफ्थ JANUARY 2023 रिलायंस जियो कंपनी की तरफ से फर्स्ट टाइम के लिए उड़ीसा सर्कल के अंदर अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च कर दिया गया है। रिलायंस जियो की तरफ से भुवनेश्वर के अंदर इस इवेंट को ऑर्गेनाइज किया गया था। मेनली हमारे जो टेलीकॉम मिनिस्टर है अश्विनी वैष्णव, वो इस पर्टिकुलर इवेंट के अंदर प्रेजेंट थे और यहाँ पर जियो की तरफ से मेनली उड़ीसा के भुवनेश्वर और कटक के अंदर अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च कर दिया गया। आपको पता है उड़ीसा का जो कैपिटल है वो है भुवनेश्वर, वो जो एक बहुत ही बड़ा शहर है। उसी के साथ और दूसरा एक शहर है कटक, जो भी एक काफ़ी बड़ा शहर है। तो दो मेजर सिटी के अंदर रिलायंस जियो कंपनी की तरफ से अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च कर दिया है। रिलायंस जियो की तरफ से बताया गया कि फरवरी महीने के अंदर और कुछ जगह के अंदर अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च किया जाएगा। अगर मैं पर्टिकुलर जगह की नाम बताऊं, राउरकेला, पुरी, बेहरामपुर, बालासोर एंड संबलपुर, ये सारे जगह के अंदर मेनली फरवरी 2023 के अंदर ही रिलायंस जियो कंपनी की तरफ से अपने 5G सर्विसेज को फाइनली लॉन्च कर दिया जाएगा। दोस्तों, उनकी तरफ से और भी बताया गया कि दिसंबर 2023 तक पूरे उड़ीसा सर्कल को 5G से कवर कर दिया जाएगा। मतलब हर गांव के अंदर रिलायंस जियो का 5G सर्विस मेनली उड़ीसा के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये काफ़ी बड़ा स्टेटमेंट है जो मेरी रिलायंस जियो अथॉरिटी की तरफ से यहाँ पर बताया गया है। दोस्तों, उड़ीसा के अंदर jio 5G launch करने के लिए कितना खर्च यहाँ पर हुआ है वो जियो की तरफ से क्लैरिफाई नहीं किया गया। इससे पहले हालांकि जहां पर भी जियो अपने 5G सर्विसेज को लॉन्च करते थे तो उस पर्टिकुलर सर्कल के लिए कितना खर्चे यहाँ पर होते हैं वो मेनली बताया जा रहा था, लेकिन अभी उड़ीसा के अंदर नहीं बताया गया क्योंकि उड़ीसा के लिए जियो का जो विजन है वो काफ़ी बड़ा है। उसी के साथ साथ भुवनेश्वर के अंदर जो मेनली स्टूडेंट्स है उनको काफ़ी जल्दी jio 5G का एक्सेस यहाँ पर मिल जाएंगे, क्योंकि जियो का ये कहना है कि जो एजुकेशन सेक्टर है उसके अंदर jio 5G के इंप्लीमेंटेशन काफ़ी ज़्यादा अमाउंट ऑफ होने वाला है। हालांकि हेल्थ केयर सेगमेंट और जो प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन हो सकते हैं 5G का, उसका डेमोन्स्ट्रेट मेनली इस पर्टिकुलर इवेंट के अंदर जियो की तरफ से किया गया है। उसी के साथ साथ अगर मैं रिलायंस जियो के अवेलेबिलिटी की बात करता हूं तो मेनली ये दो शहर के अंदर तो आपको मिल ही जाएंगे। अगर आपके पास एक 5G एनेबल स्मार्टफोन है तो मेनली आप jio 5G को एक्सेस यहाँ पर कर सकते हैं, लेकिन हर एक 5G स्मार्टफोन jio 5G को सपोर्ट नहीं करता, तो इसके लिए मेक श्योर आप माई जियो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना और डाउनलोड करने के बाद मेनली वहाँ पर एक डिवाइस चेकिंग का ऑप्शंस मिलेंगे। तो जब भी आप वहाँ पर जाएंगे मेनली आपके डिवाइस jio 5G को सपोर्ट करती है या नहीं करती उसको पता चल पाएंगे, क्योंकि जियो जो 5G यहाँ पर लॉन्च करे वो 5G SA के साथ लॉन्च करे, मतलब 5G स्टैंड अलोन आर्किटेक्चर के साथ लॉन्च करे, जो हर एक 5G स्मार्टफोन सपोर्ट नहीं करते। हालांकि आज के डेट के अंदर बहुत सारे स्मार्टफोन सपोर्ट करते हैं, तो एक बार आप चेक कर लेना।
उसके बाद अगर आपको Welcome Offer चाहिए तो किस तरीके से आप Welcome Offer ले सकते हैं, ये भी काफ़ी आसानी से आप पा जाएंगे। सिंपली आप जो जियो का सिम कार्ड यूज़ कर रहे हैं वो फोर जी सिम कार्ड होना चाहिए, jio 5g sim card नहीं, जियो फोर जी सिम कार्ड होना चाहिए जो अभी तक आप यूज़ करते हुए आ रहे हैं। उसी के साथ साथ आपके हैंडसेट 5G enabled होना चाहिए और आपके सिम कार्ड के ऊपर 239 या उससे ऊपर वाला रिचार्ज रहना चाहिए। तो मेनली अगर आप उस पर्टिकुलर सर्कल के अंदर रहते हैं, उस पर्टिकुलर सिटी के अंदर रहते हैं, तो जियो की तरफ से आपको इन्विटेशन भेजा जाएगा बाई एसएमएस। अगर आपके पास इन्विटेशन आ जाते हैं तो मेनली आपके जो नेटवर्क है वो आप 5G पर कन्वर्ट कर लेना और 5G कन्वर्ट करने के साथ साथ आपके मोबाइल फ़ोन पर 5G सिग्नल आना स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद आप ट्रूली अनलिमिटेड 5G डेटा को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, कोई लिमिटेशन नहीं है। ट्रू अनलिमिटेड 5G नेटवर्क को आप यूज़ कर सकते हैं, अनलिमिटेड डेटा को आप यहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं जियो की तरफ से जो यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है। तो एयरटेल के अंदर क्या होते हैं, airtel 5g NSA के साथ जा रहा है और आपके जो फोर जी प्लान्स है, फॉर एग्जांपल फोर जी प्लान्स के अंदर आपको डेली दो जी बी करके डेटा मिलती है, तो वही दो जी बी डेटा आपको 5G के अंदर भी देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन जियो के अंदर ऐसा नहीं है, अगर आपके पास इन्विटेशन आ जाते हैं तो आप अनलिमिटेड फ्री 5G सर्विसेज को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, 5G डेटा को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं जियो की तरफ से। तो अगर आप एक जियो के ग्राहक हैं तो मेनली उड़ीसा के अंदर jio 5g Finally आ चुका है, तो आप डेफिनेटली इसे कंसिडर कर सकते हैं और काफ़ी बढ़िया तरीके से आप 5G सर्विसेज को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारे अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसे कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।